जीत कहूँ या हार कहूँ इतना तो बता।
Kamini Kaushal उन अभिनेत्रियों में से एक थी जिनकी लव लाइफ एक समय में काफ़ी चर्चा में थी। दरअसल वो सुपरस्टार dilip kumar की पहली गर्लफ्रेंड थी। दोनों का रोमांस 1948 में रिलीज हुई फिल्म शहीद के सेट पर शुरू हुआ था। दोनों शादी की प्लानिंग भी करने लगे थे। एक अंग्रेजी वेबसाइट में छपे आर्टिकल के मुताबिक जिस वक्त कामिनी दिलीप को डेट कर रही थी उस वक्त वे शादीशुदा थी। दिलचस्प बात यह है कि जिससे कामिनी ने शादी की वो उनकी बड़ी बहन के पति थे। दरअसल कामिनी की बहन की सड़क हादसे में मौत हो गई थी और उनका एक बच्चा भी था, जिसकी खातिर फैमिली के दबाव में कामिनी ने अपने जीजा बी एस सूद से शादी कर ली। जब कामिनी के भाई को इस बात का पता चला कि उनकी शादीशुदा बहन dilip kumar को डेट कर रही हैं तो वो गुस्से से लाल हो गए। उन्होंने dilip kumar को धमकी दी कि वे कामिनी से रिश्ता तोड़ लें। इधर कामिनी भी परिवार के खिलाफ नहीं जा सकती थी। सालों बाद dilip kumar और कामिनी कौशल का सामना 2013 में दिवंगत एक्टर प्राण के चौथे पर हुआ था। दिलीप साहब वहां पत्नी सायरा के साथ पहुंचे थे। इस दौरान दिलीप साहब की चेयर ठीक कामिनी कौशल के बगल में लगी थी। तब दिलीप साहब 90 साल के थे और कामिनी 86 की, लेकिन दिलीप साहब कामिनी को पहचान नहीं पाए। 2014 में इंटरव्यू के दौरान कामिनी ने कहा था, जब दिलीप साहब ने मुझे ब्लैंक लुक दिया तो मेरा दिल टूट गया। दरअसल उस वक्त तक उन्हें किसी को भी पहचानने में दिक्कत होने लगी थी। मुझे ये देख बहुत दुख हुआ और मैं वहां से दूर चली गई। हिंदी सिनेमा के इतिहास में कई दिग्गज सितारे हुए जिनके योगदान को हमेशा के लिए याद रखा जाएगा। इस जर्नी में बेहद खास भूमिका बॉलीवुड की सबसे उम्रदराज एक्ट्रेस कामिनी कौशल की भी रही है। वो छियानवे साल की हैं और उन्होंने इंडस्ट्री में 75 से भी ज़्यादा साल जिए हैं और अपनी प्रतिभा से फिल्मी गलियारों को महकाया है। आइए आज ऐसी ही एक अभिनेत्री के बारे में आपको रोचक बातें बताते हैं, जो कि स्क्रीन पर शाहरुख खान, शाहिद कपूर से लेकर अभिषेक बच्चन की दादी की भूमिका भी निभा चुकी हैं, जिन पर dilip kumar भी जान छिड़कते थे। कामिनी कौशल 75 साल से एक्टिंग कर रही हैं, वो आज भी सिनेमा में एक्टिव हैं। कबीर सिंह में शाहिद कपूर की दादी, चेन्नई एक्सप्रेस में शाहरुख खान की दादी से लेकर लागा चुनरी में दाग में अभिषेक बच्चन की दादी का रोल निभाती नजर आई। इतना ही नहीं, साल 2022 में वो लाल सिंह चड्ढा में भी कैमियो करती नजर आई थी। तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye.